देखिए, Bihar police constable 21391, अभी इसका exam जो है आपका 7 तारीख को हो चुका है, 11 तारीख को हो चुका है, 18 तारीख को हो चुका है, 21 तारीख को हो चुका है, ठीक। अब बाकी है जो आपका पच्चीस तारीख और 28 तारीख, 25 तारीख 28 तारीख के डेट वाला जो है exam आपका बाकी है। अब बहुत सारे बच्चे जो हैं Physical स्टार्ट कर दिए हैं। जो Physical करवाने वाले जो संस्थाएं हैं, जो आपकी एकेडमी है, वे अपना एडमिशन गोइंग ऑन कर दिए हैं। तो क्या ये सही है Physical स्टार्ट करना? क्योंकि कहीं ना कहीं आप हवा में Physical करिएगा तो दिक्कत वाली बात है, आपको पता ही नहीं है कि आपका रिजल्ट होगा कि नहीं होगा, और अभी से ही आप Physical में लग गए। तो देखिए, Physical कब होगा आपको ये जानना जरूरी है, और किनको Physical में लगना चाहिए ये भी जानना जरूरी है, क्योंकि आप जो है इसी तरह हवा में कुछ नहीं कर सकते हो। और साथ साथ कितने नंबर आपका रहना चाहिए, तो आपको Physical में लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए, क्या करना चाहिए। स्पेशली ये वीडियो उन्हीं के लिए है जो लड़के exam के बाद तुरंत Physical स्टार्ट करना चाहते हैं, क्योंकि Bihar Police का Physical तो आसान है नहीं। Bihar Police के Physical में 1600 मीटर की रनिंग है, 5 मिनट में रनिंग करिएगा तो आपको 50 नंबर मिलता है। उसके बाद से जो है लड़कियों का भी इसी तरह का क्राइटेरिया है, 1 किलोमीटर की रनिंग है, वो भी 4 मिनट के आसपास कुछ है, इस तरह रनिंग करने पे आपको मिलता है। फिर उसके बाद से जो है छः मिनट के अंदर में आइएगा तो आपको 25 नंबर के आसपास मिलता है। इस तरह से चीज़ें देखने को मिलती है। फिर गोला फेंक है 25 नंबर का, उसके बाद से हाई जंप है 5 फीट तक, ये मेल कैंडिडेट का, फीमेल का भी ऐसे ही थोड़ा बहुत क्राइटेरिया देखने को मिलता है। तो Physical कहीं ना कहीं टफ है और इसमें ही जो है आपको फाइनल मेरिट बनता है। और साथ साथ ये Physical को तैयार करने में काफी लंबा समय लगता है, क्योंकि आर्मी से भी इसका हार्ड Physical है, ठीक है। तो देखिए अभी आपको क्या करना है, सबसे पहले थोड़ा सा आपको दिमाग को अपना दौड़ाना है। अगर हम बात करें कि Physical आपका कब तक होगा, तो ये तो अभी तो पूरा अगस्त आपका exam चलेगा, सितंबर में आपका तो होगा नहीं। अक्टूबर में संभावना है कि अक्टूबर के लास्ट लास्ट तक इसकी Physical की डेट निकले। अगर रही बात रिजल्ट की, तो संभावना है क्योंकि री exam है ये भाई, बहुत समय पहले ही exam हो गया होता, अभी तक हमको लगता है Physical भी कंप्लीट हो गया होता, लेकिन री exam है फिर भी जो है अगर ये खूब फास्ट भी करेंगे तो ये रिजल्ट जो है अपना अगले मंथ के मतलब सितंबर के लास्ट तक दे पाएंगे। सितंबर के लास्ट तक जो है ये अपना रिजल्ट दे पाएंगे, क्योंकि इसमें स्क्रूटनी करना है, कॉपी देखना है किसका ओ एम आर सीट गलत है। खैर यह मशीन से होता है, मतलब कंप्यूटर से होता है, कोई नई बात नहीं है, चीजें बहुत जल्दी ही हो जाती है, लेकिन फिर भी पूरा सितंबर तो स्क्रूटनी करने में लग जाएगा। और अक्टूबर में हो सकता है कि इसका रिजल्ट आए, ठीक। और रिजल्ट के कम से कम 20 डेज बाद जो है आपकी Physical होती है। तो मान के चलो कि अक्टूबर के लास्ट तक आपकी Physical स्टार्ट हो सकती है या नवंबर में। तो आप देख सकते हो ये खूब फास्ट करेंगे तब जो है पूरा मतलब फास्ट अपना पूरा एफर्ट लगा देगा सीएसबीसी, तब अक्टूबर के लास्ट तक या नवंबर के स्टार्टिंग में अपना Physical स्टार्ट कर सकता है। तो इस हिसाब से आपके पास दो महीना ढाई महीना के आसपास समय है। अगर ये पूरा फास्ट प्रोसेस से करता है तो Physical कब चालू होगा आप लोग समझ गए, अक्टूबर या नवंबर के स्टार्टिंग में। ठीक, अब बात करते हैं कि Physical करना अभी सही है कि नहीं। सबसे पहले Physical किसको शुरू कर देना चाहिए, किसको नहीं करना चाहिए। देखिए, बहुत सारे ऐसे लड़के हैं जो सिर्फ Bihar Police का फॉर्म भरे हैं और उनका पेपर अच्छा गया है। अब अच्छा इन द सेंस कि कितना क्वेश्चन आप बनाए हो, और इस बार की बात करें तो पेपर तो आउट वगैरह नहीं हो रहा, आपको भी पता है, कोई ऐसी जो है न्यूज और लीक्स नहीं मिल रही। अब अंदर की क्या बातें हैं, जब रिजल्ट आएगी तो पता चलेगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो अपना ओएमआर सीट को आधा रंग के आ रहे हैं, तो इनका क्या सीन है भाई, ये चीजें समझ में नहीं आ रही है, क्योंकि बाहर बाहर तो अभी कुछ नहीं दिख रहा, जो इनमें इन्वॉल्व हुई हो रहे हैं उनको पकड़ लिया जा रहा, लेकिन अंदर अंदर क्या सीन है ये तो पता नहीं। तो अगर exam में कोई धांधली नहीं होता है तो कट ऑफ तो बहुत कम ही जाएगा, 50 से 60 के बीच के आसपास, मतलब कि ये पैंसठ कर लो आप, इसके बीच में अगर क्वेश्चन सही करेगा, चाहे लड़का हो या लड़की, सबका रिजल्ट हो जाएगा, मतलब Physical के लिए वे एलिजिबल हो जाएंगे। क्योंकि जिस हिसाब से ये चार डेट का पेपर हुआ है उस हिसाब से लग रहा है कि इतना ही के आसपास आपका कट ऑफ देखने को मिलेगा। तो इतना के आसपास जिनका है उनको तो Physical में लग जाना चाहिए, बिल्कुल जाहिर सी बात है। अगर साठ उठ के आसपास मेल है तो इनको लग जाना चाहिए, और फीमेल पचास पचपन के आसपास है तो इनको लग जाना चाहिए Physical में। लेकिन फिर भी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है कि इतना पे आपका रिजल्ट ही हो जाएगा, क्योंकि वही बात है भाई, क्या होगा कैसे होगा। तो कहीं ना कहीं Bihar Police ki taiyari कर रहे हो आप Physical की, अगर आपका रिजल्ट नहीं होता है तो व्यर्थ ना हो जाएगा जी। तो उतना ज्यादा एफर्ट भी लगाना जरूरी नहीं है, क्योंकि हवा में काम करने से घाटा ही होता है, फायदा नहीं होता है। ठीक है, अगर हम बात करें किनको Physical की तैयारी करनी चाहिए, तो Bihar Police के अलावा यदि आप किसी भी नौकरी की तैयारी नहीं कर रहे हैं, सिर्फ आप Bihar Police पे डिपेंडेंट हो, तो आप बिल्कुल एकेडमी ज्वाइन करके और Physical में लग जाओ, क्योंकि बहुत सारे एकेडमी वाले जो है अपना एडमिशन चालू कर दिए हैं, वे जो है Physical अभी से कराने लगेंगे, समझ लो कि तो अभी से कराने लगेंगे। कब तक होगा Physical, काफी लंबा चौड़ा समय है। ठीक है, तो इसलिए अगर आप Bihar Police पे डिपेंडेंट हो तो आप Physical की तैयारी में लग जाओ, एकेडमी ज्वाइन कर लो। लेकिन अगर आप दूसरी भी वैकेंसी को देख रहे हो तो बिल्कुल आपको एकेडमी वगैरह ज्वाइन नहीं करना चाहिए। लेकिन हाँ, एक काम आप कर सकते हो कि आप रनिंग खुद से करो, प्रैक्टिस खुद से करो, क्योंकि ऐसे भी अगर आप बेल्ट की आप अगर आप नौकरी करना चाहते हो भाई, चाहे वो पुलिस की हो, चाहे पैरामिलिट्रीज की हो, चाहे मिलिट्रीज की हो, तो आपको तो भाई फिजिकली फिट रहना ही होगा और साथ साथ रिटन के साथ Physical तैयारी करना ही होता है, तो वो तो आप ऐसे भी कर रहे होगे, है ना। तो ज्यादा आपको सिंसियरली मैं नहीं बोलूंगा कि आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट Physical में ही लग जाओ।
ऐसे लड़के जिनका exam कोई नहीं है वो हंड्रेड परसेंट लग जाए, बाकी आगामी समय में जिनका exam है वे बिल्कुल Physical पर ना ध्याते ध्यान देते हुए अपने exam पे ध्यान दें, ठीक है। थोड़ा बहुत Physical सुबह शाम करते रहें, जो भी जिस समय आपको समय मिलता है, लेकिन आप अपने आगामी समय के exam पे ध्यान दें। तो इन पॉइंट्स पे आपको ध्यान देना है। ज्यादा किसी के मोटिवेशन में आके आपको बह नहीं जाना है कि नहीं अब बस अब हम इसी में लग जाएं, अब हमारा हो ही जाएगा, क्योंकि बहुत सारे प्रॉब्लम्स रहते हैं, बहुत तरह की चीजें रहती है। अभी क्या होगा कैसे होगा कुछ कहा नहीं जा सकता। जैसे ये exam खत्म होता है तो कुछ ना कुछ लीक्स तो आईवे करेगा सीएसबीसी के द्वारा या बिहार गवर्नमेंट के द्वारा, तो सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। लेकिन उम्मीद है कि इस साल जो है Bihar Police का Physical होके और इसका प्रोसेस अंतिम चरण पे चला जाए, ये उम्मीद है इस साल तक या मार्च के आसपास तक इसकी ज्वाइनिंग भी हो जाए। कि समझ गए आप लोग क्या कैसे है। तो Physical किनको करना चाहिए इस पे ध्यान रखना है, और साथ साथ Physical कब होगा ये भी आप समझ गए, अक्टूबर के लास्ट तक या नवंबर में आपकी संभावना बन रही है। अगर हम बात करें कि इसकी Physical तैयारी करने में कितना समय लगेगा, तो इसकी Physical की तैयारी करने में एक से डेढ़ मंथ का समय लगेगा, अगर आप कंसिस्टेंटली अगर इस पे कार्यरत रहेंगे तब। अगर छोड़ छपाट करके या किसी इधर उधर दिमाग लगा के अगर आप करोगे तो नहीं कर पाओगे। शरीर से आपको फिट रहना बहुत जरूरी है Bihar Police के Physical को तैयार करने के लिए। अगर शरीर से फिट नहीं रहोगे तो आपका Physical नहीं बन पाएगा, क्योंकि इसका Physical आसान नहीं है। अगर आपको सारी चीजें क्लियर हो जाती है तो बिल्कुल आप एकेडमी ज्वाइन कर लो, वहां पे ज्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा। अगर आपका सारी चीजें क्लियर नहीं हो पाती है तो आप एकेडमी ज्वाइन मत करो, क्योंकि वहां पे काफी ज्यादा आपका समय जाएगा। एक घंटा दो घंटा सुबेरे, एक घंटा दो घंटा शाम को, फिर आप, आपको दस दिन पंद्रह दिन बीस दिन डिस्टर्बेंस रहेगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे हेवी वर्क होता है, दौड़ाया धुपाया जाता है, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो सब कुछ जो बताना था मैं बता दिया, दिमाग आपके पास है, क्या करना है कैसे करना है, आप बहुत समझदार हो, तो इस चीज़ को समझिए और अपने काम को करिए। सभी को ऑल द बेस्ट.